हेलो एवरीवन, मैं हूं sumit kumar nager और computerguruhub में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं Network Topologies के बारे में, जिसके अंदर हम क्या बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि Network Topology होती क्या है, फिर उसके बाद कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो सोचने चाहिए हमें कोई भी Network Topology बनाने से पहले। फिर उसके बाद बात करेंगे हम जितनी भी Network Topology होती हैं, point to point, bus topology, star topology, ring topology, tree topology, mesh topology and fully connected topology के बारे में। तो बात करते हैं Network Topology के बारे में। Network Topology क्या होती है? ये होता है pattern of interconnection of nodes in a network is called the topology. यानी कि कोई भी नेटवर्क है उसमें जो भी अलग-अलग नोड हैं उसको किस पैटर्न में कनेक्ट किया गया है उसको जो है टोपोलॉजी कहते हैं। तो टोपोलॉजी क्या करती है, ये बस यही नहीं बताती है कि हमें नेटवर्क के अंदर डिवाइसेस कैसे कनेक्टेड हैं, बट ये उसके साथ साथ हमें ये भी बताते हैं कि डेटा जो है एक नोड से दूसरे नोड पर किस तरीके से ट्रांसफ़र हो रहा है। फिर उसको ही अगर दूसरी लैंग्वेज में हम बात करें या प्रॉपर डेफिनेशन के साथ बात करें तो Network Topology क्या होगी, वो होगा एक schematic description of network arrangement connecting various nodes, sender and receiver through a line of connection. तो ये क्या होगा, एक स्कीमेटिक डिस्क्रिप्शन यानी कि स्कीमा के साथ बनाया हुआ डिस्क्रिप्शन जिसके अंदर जो नोड्स होती हैं जिसमें सेंडर भी आ गए और रिसीवर भी आ गए, उनको एक नेटवर्क में लाइंस ऑफ कनेक्शन आपस में कैसे कनेक्ट किया गया है। तो बेसिक Network Topology होती है वो ये होती है। अब हम बात करेंगे उन सारे फैक्टर्स के बारे में जिसके बिहाफ पर हम कोई भी Network Topology डिसाइड करते हैं। इसके अंदर सबसे पहला फैक्टर जो आता है वो होता है कॉस्ट, क्योंकि कॉस्ट जो है सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि, और ये सबसे ज़्यादा मायने रखता है कि आपको कितनी जगह पर जो है कोई भी लैब सेटअप करनी है या नेटवर्क सेटअप करना है, और उसी के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको सर्वर कितने लगेंगे, आपके, आपके नेटवर्क का डिज़ाइन कैसे होगा। फिर उसके बाद जो दूसरा फैक्टर आता है वो आता है फ्लेक्सिबिलिटी। ये क्या कहता है कि हमारा जो टोपोलॉजी है वो फ्लेक्सिबल होनी चाहिए। फ्लेक्सिबल किस हिसाब से कि मान लो जैसे आज तो आप अपना ऑफिस सेटअप कर रहे हो, बट कल को ही आपका मन करता है कि आप उसको रिकन्फिगरेशन करें, रिकन्फिगरेशन करें या उसको चेंज करें या उसके अंदर कोई भी नोड जो है वो एडिशन करते हैं, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो आसानी से हो जानी चाहिए। फिर उसके बाद आता है रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी क्या कहती है कि जो नेटवर्क डिज़ाइन है वो इस तरीके से होना चाहिए कि उसका जो मिनिमम डाउन टाइम होना चाहिए। मिनिमम डाउन टाइम यानी कि किस कितने टाइम तक मेरा जो नेटवर्क है वो बंद रह सकता है, और ऐसा नहीं होना चाहिए कि जैसे ही मेरी कोई एक नोड फेल हो जाती है और उसके बिहाफ पर जो है वो मेरा सारा का सारा नेटवर्क फेल हो जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक नेटवर्क एक नोड मेरी फेल हुई है तो उससे बाकी कोई नेटवर्क के ऊपर फर्क नहीं आना चाहिए। फिर उसके बाद जो अगला फैक्टर इसके अंदर आता है वो फैक्टर होता है स्केलेबिलिटी। स्केलेबिलिटी का मतलब क्या है, आप किसी चीज़ को कितना बढ़ा सकते हो। स्केलेबल का मतलब है जैसे आपने आज के टाइम पे कोई भी नेटवर्क बना दिया है, बट कल को आपको जैसे रिक्वायरमेंट ज़्यादा बढ़ गई और आप चाहते हो कि इसी नेटवर्क को एक्सपेंड किया जाए, तो वो सारी चीज़ें भी क्या होनी चाहिए, ईजी होनी चाहिए। और ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैं कल को कोई भी नया डिवाइस या नई भी नोड लगाता हूँ तो उसके लगाने से जो मेरे नेटवर्क की परफॉर्मेंस है वो गिर जाए। फिर अगला फैक्टर जो आता है वो ये होता है ईज ऑफ इंस्टॉलेशन, यानी कि उसको लगाने में जो है बहुत इजी प्रोसेस होना चाहिए कि कोई भी आए और उसमें कोई भी नया डिवाइस लगा दे, नई नोड लगा दे, कोई भी नया नेटवर्किंग डिवाइस है वो सारी चीज़ें लगा दे। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने एक बार नेटवर्क बना लिया और वो समझ में ही नहीं आ रहा है, उसको एक्सपेंड करने के लिए किसी स्पेशल पर्सन को बुलाना पड़ रहा है, तो ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। फिर उसके बाद अगला जो पॉइंट आता है वो आता है ईज ऑफ मेंटेनेंस। मेंटेनेंस का मतलब क्या है, अगर कल को कोई भी नेटवर्क में कहीं पर भी गड़बड़ हो जाती है तो आप उसको ईजिली ट्रबल शूट कर सकें और ईजिली पहचान लें कि ये नेटवर्क में ये प्रॉब्लम है। फिर उसके बाद बात करते हैं हम टाइप्स ऑफ Network Topology के बारे में। जो हमारी Network Topology होती है वो कौन-कौन सी होती हैं, वो होती है हमारी point to point, bus topology, star topology, ring topology, tree topology, mesh topology and fully connected topology. और ये कुछ देखने में कुछ इस तरह की हैं। ये सारी चीज़ें हम डिटेल में करेंगे वन बाय वन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Point to Point Link के बारे में। Point to Point Link क्या कहता है कि जैसे आपका जो भी नेटवर्क है, जैसे ये सिस्टम वन है और ये सिस्टम टू है, इनको आपस में हम डायरेक्टली जोड़ देते हैं तो उसको क्या कहते हैं, Point to Point Link कहते हैं। तो Point to Point Topology क्या है, सिंपलेस्ट टोपोलॉजी है, क्योंकि सिर्फ दो दो कंप्यूटर लेने हैं और उनके बीच में केबल से कनेक्शन बना, बना लेना है। और इसके अंदर हम क्या करते हैं कि simplest topology that connect two node directly together with a common link. तो दोनों को आपस में जोड़ देंगे तो ये क्या बन जाएगा, Point to Point Link बन जाएगा। फिर Point to Point Link में हमें बेनिफिट क्या मिलता है, ये बेनिफिट मिलता है कि जो एंटायर बैंडविड्थ है, यानी कि केबल की जो एंटायर बैंडविड्थ है वो पूरी की पूरी जो है रिजर्व रहती है इसके और इसके ट्रांसमिशन के बीच में, क्योंकि दो ही सिस्टम है जो आपस में कनेक्टेड है, तो उसको फुल्ली यूटिलाइज हम कर सकते हैं। फिर उसके बाद ये आता है कि जो Point to Point कनेक्शन होगा वो क्या करेंगे, जो भी मेरी वायर लगी हुई है उसकी एक्चुअल लेंथ जो है वो यूज़ हो जाती है किसी भी दो सिस्टम को कनेक्ट करने के लिए। इस कनेक्शन को आप अगर देखोगे, अगर केबल मीडियम के थ्रू देखते हो तो ये बहुत ही ऑड लगता है और बहुत ही इजी लगता है, बट सेम प्रोसेस जो है वो सैटेलाइट लिंक में और माइक्रोवेव्स के अंदर यूज़ किया जाता है। कल वाली वीडियो में जब हमने बात की थी कि सैटेलाइट के ऊपर भी जो है हम पूरी अर्थ को जो है वो सैटेलाइट लिंक के थ्रू जो है कन्वर यूटिलाइज करते हैं और पूरी धरती के ऊपर कोई भी नेटवर्क बनाना हो तो भी वो सैटेलाइट लिंक या माइक्रोवेव लिंक से बनता है। तो उस टाइम पर जो कनेक्शन बनता है, जो टोपोलॉजी वो फॉलो करते हैं, वो Point to Point Link की फॉलो करते हैं। फिर बात करते हैं bus topology के बारे में। bus topology हमें क्या कहती है, ये एक, एक तरह का नेटवर्क टाइप होता है जिसके अंदर every single computer and network device is connected to a single cable. जैसे यहाँ पर ये आपको एक सिंगल केबल दिख रही है, तो सारे के सारे डिवाइस जो होंगे इस केबल के साथ जो है वो कनेक्ट हो जाएंगे। इस वाले कनेक्शन को आपने देखा होगा, जब आपके घर में केबल टीवी होता था तो एक कॉमन वायर जो आती थी वो ऐसे यूज़ आती थी, फिर इसी के अंदर एक लिंक बना देते थे, उसको एक टीवी में दे देते थे, दूसरा लिंक बनाते थे दूसरे टीवी में दे देते थे, और यहाँ दूसरा लिंक बना के दूसरे टीवी में दे देते थे। तो एग्जैक्टली bus topology जो है वो घर के अंदर जो पहले हमारा केबल नेटवर्क होता था उसके अंदर यूटिलाइज होती थी। अगर इसी टोपोलॉजी के अंदर दो एंड पॉइंट होते हैं तो उसको हम कह देते हैं लीनियर bus topology. फिर जो इसके फीचर्स होते हैं bus topology के वो ये होते हैं कि इसमें जो डेटा ट्रांसमिशन है वो एक ही एंड से होगा, यानी कि मान लो अगर सेंडर यहाँ है तो यहाँ पर रिसीवर होगा या डेड एंड हो जाएगा, तो जो भी कम्युनिकेशन होगा वो सिर्फ इस यूनि डायरेक्शन में होगा, ऐसा नहीं होगा कि यहाँ से कोई भी जो है वो कम्युनिकेशन रिवर्ट कर सके। फिर इसके अंदर क्या है, every device is connected to a single cable, यानी कि सिर्फ ये एक केबल चलेगी जिससे हर कोई डिवाइस कनेक्ट होगा। फिर हम बात करते हैं bus topology की एडवांटेजेस के बारे में। एडवांटेजेस क्या होगी, कॉस्ट इफेक्टिव है, बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है। केबल रिक्वायर है वो लिस्ट है, क्योंकि एक मेन केबल रखनी है और बाद में सिर्फ उतनी ही केबल लगेगी जितने बाकी इसमें डिवाइसेस लगेंगे। फिर ये क्या कहता है, इसको यूज़ किया जाता है स्मॉल नेटवर्क। जैसा मैंने आपको बताया था कि आपके घर में या आपके शहर में जो केबल टीवी नेटवर्क था उस टाइम पर जो है ये यूज़ होती थी। फिर उसके बाद आता है इजी टू अंडरस्टैंड, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था सिर्फ सिंगल केबल है, हर कोई उससे अटैच है, तो बहुत ईजी टू अंडरस्टैंड है। और इसके अंदर क्या है, एक्सपेंड करना भी इसको बहुत ज़्यादा आसान है, क्योंकि केबल लेंथ बढ़ाओ और कोई भी नोड कहीं पर भी ज्वाइन कर दो। फिर बात करते हैं इसकी डिसएडवांटेजेस के बारे में। डिसएडवांटेज में क्या है, अगर मान लो अगर जो आपकी केबल थी, जो सेंट्रल केबल थी, अगर वो फेल हो जाती है तो पूरा का पूरा नेटवर्क फेल हो जाता है। फिर उसके बाद क्या कहते हैं, अगर इस नेटवर्क के अंदर अगर ट्रैफिक हैवी हो जाएगा तो जैसे जैसे और नोड बढ़ते चले जाएंगे, जो मेरे नेटवर्क की जो परफॉर्मेंस है, यानी कि जो उसके अंदर जिस क्वालिटी के साथ डेटा भेजा जा सकता है वो गिरती रहती है। इसके अंदर जो है केबल की लेंथ लिमिटेड होती है, जैसा कि मैंने आपको कल वाली वीडियो में बताया था कि जो कोएक्सियल केबल है वो दो तरह की आती है, थिन नेट और थिक नेट वाली। जो थिन नेट होती है उसका डिस्टेंस जो हम यूज़ करते हैं वो 185 मीटर होता है और थिक नेट का 500 मीटर तक होता है। तो इसके अंदर सबसे पहला ही यही हो गया, जो केबल हम यूज़ कर सकते हैं वो लिमिटेड लेंथ की ही यूज़ कर सकते हैं। फिर उसके बाद क्या है, it is slower than ring topology. फिर उसके बाद अगली टोपोलॉजी आती है, वो हमारे पास आती है star topology. Star topology क्या कहती है, इसके अंदर क्या हो जाएगा कि जितने भी सारे कंप्यूटर हैं वो एक सिंगल हब के साथ जुड़े होते हैं। जो सिंगल हब हो गई वो आपका सेंटर पॉइंट होगी और सारे जितने भी कंप्यूटर होंगे वो इसके थ्रू डायरेक्टली कनेक्टेड होंगे। इसके अंदर क्या होता है, एक सेंट्रल नोड होती है, जो हब हो गया ये हमारा क्या बनेगा, सेंट्रल नोड बनेगा और जितने भी डिवाइस हैं वो इसके साथ कनेक्टेड होते हैं। फिर बात करते हैं हम इसके फीचर्स के बारे में। तो फीचर्स हमें क्या कहते हैं कि इसमें क्या है, every node has its own own dedicated connection, यानी कि जो भी होगा इसके लिए स्पेशल कनेक्शन है, इसके लिए स्पेशल कनेक्शन, इसके लिए स्पेशल कनेक्शन और इसके लिए भी स्पेशल कनेक्शन है। Hub act as a repeater for data flow, ये क्या करेगा, डेटा को जो है वो रिपीट करता रहेगा, यानी कि या यहाँ से यहाँ तक कोई भी कम्युनिकेशन भेजनी है, ये इसके पास डेटा करेगा तो ये डेटा को क्या करेगा, रिपीट करके इसके पास भेज देगा। फिर उसके बाद है can be used with twisted pair optical fibre and coaxial cable. तो जो भी है ये इसकी अगर हम बात करें तो ये जो है ट्विस्टेड पेयर भी हो सकती है, ऑप्टिकल भी चल जाएगी और कोएक्सियल केबल भी चल जाएगी। फिर बात करते हैं हम star topology की एडवांटेजेस के बारे में। तो एडवांटेज सबसे पहली क्या है इसकी, इसकी जो परफॉर्मेंस है वो फास्ट होती है और with few node and low network traffic. इसके अंदर क्या हो जाएगा, जो परफॉर्मेंस है वो फास्ट रहेगी। किस कंडीशन में फास्ट रहेगी, जब नोड्स फ्यू हो और नेटवर्क के ऊपर ट्रैफिक जो है वो कम हो। फिर उसके बाद क्या होता है, hub can be upgraded easily. जो सेंट्रल हब था उसको हम एक बार निकालेंगे, उसके प्लेस पर दूसरा लगा देंगे, तो अपग्रेड करना बहुत ईजी है। ईजी टू ट्रबल शूट है क्योंकि हर एक की यूनिक केबल है और हर एक का जो है प्रॉपर कनेक्शन। अगर किसी नोड में कोई गड़बड़ होती है तो हम सिर्फ यही पता चल जाएगा कि इस वाली केबल के अंदर ही गड़बड़ है। फिर उसके बाद कहते हैं easy to setup and modify, एक हब लगा और सब में कनेक्शन कर दो, आराम से सब कुछ हो जाता है। फिर उसके बाद क्या है, only that node is affected which has failed, rest of the node can work smoothly. जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि बीच में एक हब है, सारी केबल उसके थ्रू कनेक्टेड है, तो मान लो ये नोड है, ये नोड है और ये नोड है, सबका इंडिविजुअल लिंक है। अब मान लो इसके ऊपर कोई भी नेटवर्क फेल होता है तो इससे बाकियों के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये भी चलता रहेगा और ये भी चलता रहेगा। फिर बात करते हैं हम इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में। तो डिसएडवांटेज सबसे पहली है कि सबकी अपनी अपनी केबल लेंथ होगी तो कॉस्ट जो है वो डायरेक्टली इंक्रीज हो जाएगी।
फिर उसके बाद क्या है, एक्सपेंसिव टू यूज़, क्योंकि आपको अलग से हब लेके आना पड़ेगा, केबल लंबी चाहिएगी। अगली जो डिसएडवांटेज ये है, अगर मान लो केबल फेल होती है या नोड फेल होता है तब तो है बात ठीक, बट अगर सेंट्रल हब फेल हो गया तो पूरा का पूरा जो है वो नेटवर्क एकदम से फेल हो जाता है। फिर उसके बाद जो है इस नेटवर्क की परफॉर्मेंस बनी रहेगी कि ये हब कैसा है, हब की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड रहेगा। अगर मान लो कि बेशक से मैंने यहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर यूज़ कर लिया कनेक्शन के लिए, बट अगर हब जो है वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है तो नेटवर्क के ऊपर परफॉर्मेंस नहीं आएगी। फिर आती है हमारी ring topology. ring topology के अंदर क्या होता है, इस टोपोलॉजी के अंदर जो भी नेटवर्क है वो क्या बनाए देगा, बना देगा, वो एक तरह की रिंग बना देगा। रिंग बना देगा, वो कैसे बना देगा, इसके अंदर जो है each computer is connected to another computer. तो जैसे ये कंप्यूटर है ये इसके साथ भी कनेक्टेड होगा और इसके साथ भी कनेक्टेड होगा, और जो लास्ट वन कंप्यूटर होगा, मान लो जैसे अगर मैं यहाँ से शुरुआत करता हूँ तो जो लास्ट वाला कंप्यूटर है वो किसके साथ कनेक्टेड होगा, वो पहले वाले के साथ कनेक्टेड होगा। फिर उसके अंदर क्या है, exactly two neighbours for each device, यानी कि इसके जो नेबर होंगे वो सिर्फ दो होंगे, एक यहाँ से इसके अंदर कनेक्शन जाएगा और यहाँ से इसके अंदर कनेक्शन जाएगा, दो से ज़्यादा कनेक्शन इसमें नहीं हो सकते। फिर बात करते हैं हम फीचर्स ऑफ ring topology, इसके फीचर्स क्या-क्या हैं। तो सबसे पहला जो आता है इसके अंदर the a number of repeater are used for ring topology. इसके अंदर जो है भाई हमें क्या है, एक नंबर ऑफ रिपीटर यूज करने पड़ेंगे with large number of node, because if someone want to send a data to last node in the ring topology with 100 node, then the data will have to pass through 99 node to reach the 100th node. तो कल की क्लास में मैंने आपको एक स्पेसिफिकली वर्ड बताया था जिसके अंदर हमने बात की थी एटेन्यूएशन क्या होता है। एटेन्यूएशन वो होता है कि जैसे आपने किसी वायर के अंदर मान लो यहाँ से यहाँ तक जो है कनेक्शन भेजा है, तो जैसे आपने यहाँ 5 वोल्ट भेजा है तो हो सकता है यहाँ पर जो है इस वाली लेंथ पर मुझे यहाँ पर 4.5 मिले और यहाँ पर जो है मुझे 4 वोल्ट का कनेक्शन बने। तो जैसे जैसे केबल की लेंथ इंक्रीज होती जाएगी, अगर मान लो जैसे केबल में यहाँ भी आ गया तो हो सकता है यहाँ पर मेरे पास जो कनेक्शन बचेगा वो सिर्फ 2.5 वोल्ट का ही बचेगा। तो इस तरीके से क्या होता है, एटेन्यूएशन आता रहता है और जो केबल की क्वालिटी है वो डिग्रेड हो जाती है ड्यू टू रेजिस्टेंस। और फिर क्या हो जाएगा, और उसके लिए जो स्पेसिफिक नेटवर्किंग में जो टर्म यूज़ की जाती है उसको एटेन्यूएशन बोलते हैं। तो जैसे जैसे ये वाली सारी चीज़ें हैं, यहाँ पर जैसे आपने जो कनेक्शन भेजा था वो यहाँ तक इतना रह गया, हो सकता है इसकी डबल लेंथ के बाद वो जीरो हो जाए, तो इससे ये मतलब नहीं होगा। और मान लो जैसे ये कोई सेंडर है, इसको यहाँ पर डेटा भेजना है इस वाले के पास, बट यहाँ पर आकर जो है कनेक्शन जीरो हो रहा है, तो ये कभी भी इससे डेटा रिसीव नहीं कर पाएगा। तो हम क्या करते हैं, जैसा कि पिछली वाली क्लास में बताया था, हम यहाँ पर क्या कर देंगे, एक रिपीटर लगा देंगे, और रिपीटर क्या करेगा, वही जो है सिग्नल दोबारा जनरेट कर देगा। अगर यहाँ पर रिपीटर लगा हुआ है तो जैसे ही ये 5 वोल्ट आ जाएगा, यहाँ बेशक से 4 वोल्ट हुआ था उसको दोबारा क्या कर देगा, 5 वोल्ट कर देगा।
तो यही जो चीज़ होती है वो ring topology के अंदर यूज़ करते हैं हम कि जैसे जैसे नोड बढ़ती चली जाएंगी वैसे वैसे हमें नंबर ऑफ रिपीटर जो है वो इंक्रीज करने पड़ेंगे। क्यों करने पड़ेंगे? To prevent the data loss repeater used in the network. तो जो है इससे हमारा डेटा लॉस ना हो, इसलिए हमें जो है नंबर ऑफ रिपीटर यूज करने पड़ेंगे। फिर उसके बाद जो दूसरी चीज़ आती है हमारी वो ये आती है, जो ट्रांसमिशन होता है ring topology के अंदर वो यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी कि सिर्फ अगर मान लो जैसे आपकी ये रिंग बनी है तो सिर्फ जैसे ही डेटा होगा या तो वो क्लॉकवाइज सेंड होगा या एंटी क्लॉकवाइज सेंड होगा। ऐसा नहीं होगा कि बोथ एक टाइम पे क्लॉकवाइज डेटा भी सेंड हो रहा है और एंटी क्लॉकवाइज डेटा भी सेंड हो रहा है। अगर मान लो आपने यही चीज़ करनी है, आपने क्लॉकवाइज डेटा भी सेंड करना है और एंटी क्लॉकवाइज डेटा भी सेंड करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ring topology के अंदर जो वायर यूज करनी पड़ेगी वो दो वायर यूज करनी पड़ेगी, जिससे डेटा क्या हो जाएगा, बाय डायरेक्शनल हो जाएगा। बाय डायरेक्शन कर दिया तो एक कनेक्शन इस वायर के लिए और एक इस वाली वायर के लिए आपको दो कनेक्शन बनाने पड़ेंगे। अगर इस तरह का कोई भी कनेक्शन बन जाता है तो उसको उस टाइम पर ड्यूल ring topology बोला जाएगा, ना कि खाली ring topology. फिर उसके बाद जो अगला फीचर इसमें होता है वो ये होता है कि अगर ड्यूल ring topology हो रही है तो इसके अंदर दो रिंग हो जाएंगी नेटवर्क की जो आपस में काम करेंगे, जिनके अंदर डेटा फ्लो होगा इन अपोजिट डायरेक्शन, यानी कि जैसा कि मैंने बताया एक में क्लॉकवाइज और दूसरे में एंटी क्लॉकवाइज, इस तरह का डेटा रहेगा। इससे फायदा क्या होगा, इससे ये फायदा हो जाता है कि मान लो इफ वन रिंग फेल्स, अगर मान लो इस वाले में कोई गड़बड़ आ जाती है तो दूसरी वाली को जो है वो एज ए बैकअप यूज कर सकते हैं और नेटवर्क जो है हमारा चलता रहेगा। फिर उसके बाद आता है data is transferred in a sequential manner. Sequential manner का मतलब क्या है, जैसा ये भी आपकी रिंग बन गई, यहाँ एक नोड है, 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 यहाँ एक नोड है और यहाँ एक नोड है। अब मान लो जैसे ये सेंडर है और ये रिसीवर है, तो ऐसा नहीं होगा कि डेटा ये घुमा के इसके पास यहाँ दे देगा। अगर मान लो इस टाइम पे इसका फ्लो ऐसे है तो ऐसा हो जाएगा, ये वाला इसने अगर डेटा भेजा तो पहले ये इस वाले के पास जाएगा, फिर ये उसको इस वाले के पास फॉरवर्ड करेगा, फिर ये इसके वाले के पास फॉरवर्ड करेगा और ये इसके वाले के पास फॉरवर्ड करेगा, और इस तरीके से वो क्या हो जाएगा, हर एक के पास फॉरवर्ड हो जाएगा और लास्ट में जाके जो है वो इसको मिलेगा। तो इस तरीके से जो है इसमें प्रोपगेशन होता है। फिर उसके बाद जो ring topology की एडवांटेजेस की अगर मैं बात करूँ तो एडवांटेज में सबसे पहले ये आता है कि transmitting network is not affected by high traffic और एडिंग मोर और नोड्स। तो जैसा कि मैंने बताया था हर एक नोड के बीच में क्या है, डायरेक्ट फॉरवर्ड मैकेनिज्म चल रहा है, तो इसके अंदर मैं जितना भी चाहूँ उतना नेटवर्क के अंदर जितना भी ट्रैफिक है वो डाल सकता हूँ।
Only the node having token can transmit data. तो अगर ring topology बनती है तो उसके अंदर जो है टोकन सिस्टम काम करता है। टोकन सिस्टम का मतलब ये हो जाएगा एक टाइम पर अगर किसी को कम्युनिकेट करना है किसी दूसरे के साथ तो उस टाइम पर जो है वो सिर्फ दो सेंडर और रिसीवर ही कम्युनिकेट कर सकता है, एक ही कनेक्शन चलेगा। ऐसा नहीं होगा कि ये कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो ठीक है हम भी अपनी कम्युनिकेशन कर सकते हैं ना, ये बिल्कुल भी चीज़ नहीं चलेगी। रिंग के अंदर जो है एक टाइम पे एक ही सिस्टम डेटा ट्रांसमिट कर सकता है और एक ही रिसीव कर सकता है, मल्टीपल ट्रांसमिशन इसमें नहीं होता। तो जिसकी वजह से अगर मान लो एक ही ट्रांसमिशन चलना है तो ये जितना मर्जी चाहे जितना चाहे उतना डेटा इसके पास भेज सकता है। फिर उसके बाद ये क्या है, cheap to install and expand. Cheap to install क्यों है, क्योंकि दो सिस्टम में तो कनेक्टेड होगा ही, केबल भी लगेगी, और जैसे ही कोई भी एक्सपेंड करना है तो क्या हुआ, एक नया सिस्टम लगा, दो केबल लगाई और हो गया एक्सपेंड। फिर उसके बाद बात करते हैं हम डिसएडवांटेज के। तो सबसे पहली जो इसके डिसएडवांटेजेस है वो ये है कि मान लो कि इसमें ट्रबल शूटिंग इज डिफिकल्ट. अब ट्रबल शूटिंग डिफिकल्ट किस तरीके से है, मान लो ये सेंडर है और ये रिसीवर है, ये मेरा सेंडर हो गया और ये रिसीवर हो गया। अब यहाँ से ये यहाँ तक इसको डेटा भेजना है, ये डेटा भेजता है पर वो डेटा जो है इसके पास जो है वो नहीं पहुँचता। तो इसके अंदर जो ट्रबल शूट होगा वो कैसे होगा, पहले इस वाले के ऊपर चेक करेंगे यहाँ तक डेटा आ रहा है या नहीं आ रहा है, फिर यहाँ तक चेक करेंगे इसके पास डेटा आ रहा है या नहीं आ रहा है, फिर यहाँ तक यहाँ तक, यूं करके अगर मुझे क्रॉस चेक करना है कि डेटा क्यों नहीं आ रहा तो बीच में जितने भी पड़ने वाले नोड है सबको चेक करना पड़ेगा। और मान लो जैसे इसमें कोई गड़बड़ हो जाती है तो उसके बिहाफ पर जो है सारा नेटवर्क फेल हो जाता है और कोई भी कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा। तो इस तरीके से जो है इसमें ट्रबल शूटिंग करना डिफिकल्ट होता है। एडिंग और deleting the computer disturb the network activity. जैसा कि मैंने बताया था एक टाइम पे एक ही डेटा सेंड कर सकता है। अगर मान लो जैसे मेरे को यहाँ नया सिस्टम ऐड करना है तो ये यहाँ से भी डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा और यहाँ से भी डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा। तो क्या हुआ, जैसे ही नेटवर्क में ऐड होगा तो वो क्या करेगा, सबको जो है वो डिस्टर्ब कर देगा। फिर उसके बाद क्या है, failure of one computer disturb the whole network. जैसा कि मैंने बताया अगर मान लो ये वाला नेटवर्क भी फेल हो जाता है तो सर्कुलर है, रिंग मैनर है, तो ऐसा नहीं होगा कोई भी किसी के पास भी डेटा भेज पाएगा, सारा का सारा नेटवर्क एक साथ डाउन हो जाता है। फिर उसके बाद अगली जो टोपोलॉजी आती है वो आती है tree topology. Tree topology के अंदर क्या होता है, एक रूट नोड होती है और सारी नोड जो है वो इससे कनेक्ट होती है। तो ये क्या होगी, हमारी रूट नोड होगी। अब रूट नोड से ये जो कनेक्ट होगी तो ये क्या बनाएगी, एक हायरार्की बनाएगी। जैसे ये रूट होगी, अब इन अगर सिस्टम की अगर मैं बात करूंगा तो इनके लिए जो क्या होगी, ये ये रूट नोड हो जाएगी। तो इसी तरीके से क्या हो जाएगा, पहले ये रूट, फिर इसका रूट, ये रूट और इसका रूट, तो इस तरीके से चलता रहेगा। तो ये क्या बन जाएगा, एक हायरार्किकल स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो कोई भी नेटवर्क ट्रांसमिशन अगर ऐसा हायरार्किकल स्ट्रक्चर फॉलो करता है तो उसको कहते हैं tree topology. फिर उसको जो है हायरार्किकल टोपोलॉजी भी कह देते हैं, और इसको अगर हायरार्किकल टोपोलॉजी कहना है तो ये क्या कहेगा कि कम से कम इसमें जो है वो तीन लेवल की हायरार्की होनी चाहिए। अगर उससे कम है तो ये क्या बन जाएगी, स्टार बन जाएगी, वरना और अगर तीन से ज़्यादा है तो क्या बनेगी, ये tree topology बनेगी। तीन नहीं है तो क्या बनेगी, ये star topology बनेगी। फिर उसके बाद इसके जो फीचर्स हैं उसमें क्या है, ये सबसे ज़्यादा आइडियल है जब वर्क स्टेशन क्या हो, ग्रुप के अंदर लोकेटेड हो। ग्रुप के अंदर लोकेटेड कैसे, कि जैसे मान लो ये मेरा सेंट्रल सर्वर है, ये डिपार्टमेंट डी वन का है और ये डिपार्टमेंट डी टू का है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जैसे डी वन के ये सारे आगे और डी टू के ये सारे आगे, तो इससे क्या हो जाएगा, इससे इस टोपोलॉजी से अगर कोई ऐसा सिस्टम बनाना है तो वो सबसे ज़्यादा ईजी है। फिर उसके बाद आता है used in wide area network, तो इसको किस में यूज़ करते हैं हम, वैन के अंदर जो है ये वाली टोपोलॉजी यूज़ होती है। फिर उसके बाद tree topology की एडवांटेजेस के बारे में बात करें तो एडवांटेज क्या हो जाएगी कि जैसे ही एक्सटेंशन है ये बस एंड स्टार का, तो जैसे मैंने क्या बताया था, अब मान लो जैसे हमारे पास ये वाली आ रही है, ये हमारा स्ट्रक्चर बना था, तो इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर एक बस भी बना सकते हैं कि bus topology ये फॉलो कर रहा है और यहाँ पर जो है ये star topology कर रखा है, कर रहा है, तो ये दोनों ने मिलके क्या बना दी है, एक हायरार्की बना दी है। तो इस तरीके से हम क्या कह सकते हैं इसको, ये क्या कह सकता है कि एक्सटेंशन है बस और स्टार टेक्नोलॉजी की। फिर ये क्या कहता है, expansion of node is possible and easy. जैसे ही आपने कोई भी नई नोड लगानी है तो कहीं पर भी किसी भी साइड किसी भी ट्री में आप डायरेक्टली जो है उसको लगा सकते हो। फिर अगला पॉइंट ये जो क्या कहता है, इजीली मैनेज्ड एंड मेंटेन। हर एक जो नोड है उसका अपना केबल है, अपना कनेक्शन है, अगर किसी में कोई खराबी आती है तो सिर्फ वही जो चीज़ें हैं उसी को मैनेज करना है, बाकी नेटवर्क को जो है इसके अंदर नहीं छेड़ना होता। Error detection is done easily, जहाँ पर जिस सिस्टम में एरर आएगा, जहाँ से एरर आएगा वो आराम से पता चल जाएगा। फिर बात करते हैं डिसएडवांटेज के बारे में। डिसएडवांटेज ये क्या होगी, हैवीली केबल्ड हो गई, क्योंकि आपको हर एक सिस्टम की केबल लगानी है, इंडिविजुअली बनानी है, फिर उनका डिवाइस भी आपस में कनेक्ट करने हैं, तो केबल जो है वो हैवी हो गई। फिर उसके बाद जैसे ही अलग अलग नेटवर्किंग डिवाइस लगेगी, केबल इंक्रीज हो जाएगी, तो कॉस्ट जो है वो डायरेक्टली इंक्रीज हो जाएगी। फिर उसके अंदर क्या कहेगा, if more nodes are added maintenance is difficult. अब मान लो जैसे आपके ऐसे ऐसे करके 500 सिस्टम जो है वो आपस में कनेक्ट हो गए, तो 500 के अंदर अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो जाहिर सी बात है तो मेंटेनेंस जो है वो डिफिकल्ट हो जाएगी। Central hub fails network falls, जैसा कि बस में था स्टार में था वो वाली चीज़ भी यहीं पर रहेगी। अगर सेंट्रल हब फेल हो जाता तो पूरा का पूरा नेटवर्क जो है वो फेल हो जाता है। फिर अगली टोपोलॉजी आती है हमारे पास mesh topology. Mesh topology क्या कहती है कि इसके अंदर जो है every network device is connected to every other network device with a point to point connection. यानी कि जैसे ये वाला है, एक नेटवर्क है और इसमें तीन डिवाइसेस हैं, तो जो भी होगा सिस्टम वो बाकी तीनों से कनेक्टेड होगा, ये होगा बाकी सबसे कनेक्ट होगा, ये होगा बाकी सबसे कनेक्ट होगा। और कौन सा सिस्टम फॉलो करेगा, ये फॉलो करेगा पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन की।
फिर उसके बाद क्या होता है, इस टोपोलॉजी के अंदर जो है वो वैन में और वायरलेस नेटवर्क में यूज़ किया जाता है। तो जैसे अगर मान लो आपके घर के ऊपर आपने पैन बना रखा है, यानी कि पर्सनल एरिया नेटवर्क बना रखा है, तो उसके अंदर जो कनेक्टिविटी बनेगी वायरलेसली बनेगी, वो इस तरीके से बनेगी। फिर बात करते हैं हम फीचर ऑफ mesh topology के। mesh topology के फीचर्स क्या क्या होते हैं। भाई फुल्ली कनेक्टेड है, हर एक आपस में कनेक्टेड है नोड, रॉबस्ट है यानी कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसमें डायरेक्ट कनेक्शन हो गया हर एक नोड से, तो ऐसा नहीं है कि कोई भी नोड फेल हो जाएगा, नेटवर्क फेल हो जाएगा तो कम्युनिकेशन करने में परेशानी रहेगी। ये क्या है, नॉट फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल नहीं है। फ्लेक्सिबल क्या था कि आपका कोई भी नोड इजीली ऐड हो सके, कोई भी नोड इजीली रिमूव हो सके, बट इसमें क्या है, अगर कोई भी एक नोड हटती है तो वो सारे कनेक्शन जो है वो डिस्टर्ब कर देती है। कि मान लो ये वाला था तो इस वाले सिस्टम का भी कनेक्शन डिस्टर्ब हुआ, ये भी हटा, इसमें भी डिस्टर्बेंस हुआ और इसमें भी डिस्टर्बेंस हुआ, तो इस तरह से ये जो है वो फ्लेक्सिबल नहीं होती। फिर उसके बाद बात करते हैं mesh topology की एडवांटेजेस के बारे में। एडवांटेजेस में क्या हो गया, each connection can carry own data load, के भाई सबका अपना अपना इंडिविजुअल कनेक्शन बना है, जिस पे चाहूँ इतना लोड दे सकता हूँ। रॉबस्ट है, जैसा कि बताया था, स्ट्रॉन्ग है, हर एक के ईजिली सबसे कनेक्टेड है तो स्ट्रॉन्गली कनेक्टेड है। फॉल्ट डायग्नोसिस इजी, तो मतलब जहाँ पर आपने ट्रांसमिशन भेजना है अगर वहाँ पर जो है कम्युनिकेशन नहीं बन रहा है तो साफ साफ ये पता चल जाएगा कि जिस सिस्टम के साथ कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा है उसी में कोई गड़बड़ है। फिर उसके बाद क्या है, provide security and privacy. Security का मतलब क्या होता है, अगर मान लो कहीं पर भी आपका कोई सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज़ होती है तो आपको डायरेक्टली ये पता रहता है कि यहाँ से ये कनेक्शन इसमें था, इसी के थ्रू कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है। फिर आते हैं इसकी डिसएडवांटेजेस के बारे में। डिसएडवांटेजेस के बारे में क्या होगा, installation and configuration is difficult, क्योंकि जितने सिस्टम होंगे, मान लो ये तो तीन चार का सिस्टम मैंने बनाया था, अगर यहीं पर हमारा 500 सिस्टम का होता तो 500 कनेक्शन बनाने पड़ता, तो उसको कैसे मैनेज करते। तो installation and configuration is difficult. Cabling cost is more, क्योंकि जितने भी नेटवर्क होंगे उसके लिए आपको उतनी ही केबल लगानी पड़ेगी, तो केबलिंग की कॉस्ट तो जाहिर सी बात है इसमें आराम से इंक्रीज हो जाएगी। बल्क वायरिंग इज रिक्वायर्ड, जैसा कि हर एक सिस्टम के साथ कनेक्टेड है तो बल्क में जो है कनेक्शन बनाने पड़ेंगे। फिर उसके बाद जो mesh topology का ही एक दूसरा रूप होता है वो क्या होता है, fully connected topology. Fully connected topology क्या कहती है, ये भी मैश के जैसे ही है, मैश का पार्ट है। मैश जो है हमारी दो तरीके से हो सकती है, फुल्ली कनेक्टेड और पार्शियली कनेक्टेड। जो पहले इससे पहले देखी थी वो हमने पार्शियली कनेक्टेड थी, और ये क्या है, मैश फुल्ली कनेक्टेड है। इसके अंदर क्या हो जाएगा, एक complete topology of network topology in which there is a direct link between all pairs of node. जैसा कि बताया था हर एक नोड के बीच में क्या है, अपना अपना कनेक्शन है। तो इसके अंदर क्या होता है, फुल्ली कनेक्टेड नेटवर्क अगर एन नोड हमने लगा दी है तो उसके अंदर n into n minus one divided by two direct link लगेंगे, क्योंकि ये जो है ये वाला सिस्टम है इसको छोड़ के बाकी सबसे कनेक्ट होगा और सेम प्रोसेस है वो सबके लिए होगा।
फिर उसके बाद जो है इसका जो अगली बात होती है इसमें, अब देखो हमने क्या है, हर एक सिस्टम के कॉरस्पॉन्डिंग, हर एक कनेक्शन के कॉरस्पॉन्डिंग कनेक्शन करना है, तो जाहिर सी बात है कि वेरी एक्सपेंसिव टू सेटअप, क्योंकि इतने ही नेटवर्किंग डिवाइस यहाँ जोड़ने पड़ेंगे, इतनी पोर्ट यहाँ प्रोवाइड करवानी पड़ेगी, सेम पोर्ट इसको प्रोवाइड करवानी पड़ेगी, इसको भी, और उतनी ही केबल लगेगी। फिर अगले अंदर क्या होता है, provide a high degree of reliability, but इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा है वो हायर डिग्री ऑफ रिलायबिलिटी होती है। मान लो अगर कोई नेटवर्क नोड फेल भी हो जाती है तो ये चलेगी, ये चलेगी, ये चलेगी, ये चलेगी। किसी भी नेटवर्क नोड के ख़राब होने से नेटवर्क के ऊपर कोई असर नहीं आता कि कोई भी नोड ऐड हुई है, सब्ट्रैक्ट हुई है या काम करना बंद कर दिया, उससे कोई फ़र्क नहीं आएगा पूरे के पूरे नेटवर्क के ऊपर। तो इसके अंदर क्या है, रिलायबिलिटी है। Multiple path for data are provided by the large number of redundant link between the node. तो क्या हो जाएगा, मल्टीपल पाथ है, अगर एक में कोई दिक्कत आती है तो दूसरे से डेटा भेज सकते हैं। तो ये सारा था Network Topology के बारे में। आई होप आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर कहीं पर कोई डाउट है तो उसको कमेंट कीजिएगा, और वीडियो अगर अच्छी लगी है तो उसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you all, thank you for watching.